भारतीय जनता पार्टी ने दावा किया है कि दिल्ली के Lokayukta ने कक्षाओं के निर्माण में घोटाले के संबंध में पूर्व डिप्टी सीएम Manish Sisodia और Satyendar Jain को Notice जारी किया है। विपक्षी पार्टी पर पलटवार करते हुए आम आदमी पार्टी ने एक बयान में कहा कि भाजपा नेताओं के आरोप साफ तौर से निराधार, अपमानजनक है। ये दिल्ली के शिक्षा मॉडल को खराब करने का इरादा रखते हैं। बता दें कि 2019 में bjp सांसद manoj tiwari ने सरकारी स्कूलों में दो हज़ार आठ सौ बयानबे करोड़ रुपए की लागत से बारह हज़ार सात सौ बयासी क्लासरूम के निर्माण में वित्तीय अनियमितताओं का आरोप लगाया था। उन्होंने Lokayukta से शिकायत कर दावा किया था कि ये काम अधिकतम 800 करोड़ रुपए में हो सकता था। उन्होंने आगे कहा कि तत्कालीन पीडब्ल्यूडी मंत्री Satyendar Jain ने इंजीनियरों से कुल कामों को 16 छोटे-छोटे हिस्सों में बांट दिया। सांसद ने आरोप लगाया कि काम 2 साल में पूरा हो जाना चाहिए था, लेकिन ये 5 साल तक चला। इसमें जमकर घोटाला किया गया। साथ ही bjp सांसद manoj tiwari ने दिल्ली सरकार पर आरोप लगाते हुए कहा कि दिल्ली में एक नियम है कि एक क्लास में 30 से ज्यादा बच्चे ना हो, इसलिए क्लासरूम की संख्या में बढ़ोतरी कर दी जाए, लेकिन इसके नाम पर भी Kejriwal सरकार ने बड़ा घोटाला कर दिया। आरोप पर तीखी प्रतिक्रिया में आम आदमी पार्टी ने कहा कि 9 सालों में भ्रष्टाचार की जांच में एक भी रुपए सामने नहीं आया। उन्होंने कहा कि वो जांच कर सकते हैं, सत्य अटल रहता है, शिक्षा हमारा पहला और मुख्य फोकस है, फिर भी वो लगातार हमारे जरूरी कामों में बाधा डालने का प्रयास करते हैं। वो बार-बार इस तरह की रुकावटों के जरिए छात्रों के भविष्य को खतरे में डालने की कोशिश कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि हम दिल्ली वासियों और दिल्ली के बच्चों के साथ हैं।